ये वीडियो देखने के बाद आपकी गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड आपको बोलेंगे कि इतने फास्ट रिप्लाईज कैसे आ रहे हैं मैसेजेस के, तो उनको बोलना कि आपने कीबोर्ड के सारे ट्रिक्स सीख लिए ologyntech in hindi के पास से। तो वैसे तो ये वीडियो iPhone Beginners के लिए, लेकिन अगर आप एक प्रो यूजर हो तो भी आपको ये वीडियो देखना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में आपको कुछ बेसिक एंड कुछ एडवांस फंक्शनैलिटीज बताऊंगा कीबोर्ड के बारे में। सो आप कितने भी धुरंधर हो आईफोन्स में, भले ही आपके पास iPhone 4 से लेके सारे ही आईफोन्स आज तक है, लेकिन फिर भी ऐसे कुछ ट्रिक्स है जो आपको नहीं पता होंगे, जो इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं कवर करूंगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amit, welcome back to ologyntech in hindi. It's time for technology. अब कीबोर्ड पे जाने से पहले सबसे पहले आते हैं हम सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आपको आना है जनरल में, जनरल के अंदर आपको आना है कीबोर्ड में। अब ज्यादातर लोगों को ये सारे ऑप्शंस पता ही नहीं होते, तो आइए एक एक करके सारे ऑप्शंस का मतलब बताता हूँ एंड उसके बाद हम चलेंगे कीबोर्ड में। तो सबसे पहले बात करते हैं सेटिंग्स के अंदर कीबोर्ड्स में, एंड कीबोर्ड्स में आने के बाद यहाँ से आके आप कोई भी नया कीबोर्ड ऐड कर सकते हो। आप देख सकते हो जो भी लैंग्वेज आपको ऐड करनी है वो सारी लैंग्वेज आपको यहाँ पे मिल जाएगी। अब हम चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन पे, दैट इज टेक्स्ट रिप्लेसमेंट। अब ये हमको तब काम आता है, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कोई भी ईमेल आईडी भेजनी है किसी को, तो एवरी टाइम मेरे को अगर ईमेल आईडी टाइप नहीं करनी है तो यहाँ पे मैं एक शॉर्टकट क्रिएट कर सकता हूँ। तो फॉर एग्जाम्पल फ्रेज में यहाँ पे कोई भी ईमेल आईडी डाल देते हैं एंड जैसे ही ईमेल आईडी में डाल देता हूँ उसके बाद मेरे को आना है शॉर्टकट्स में एंड यहाँ पे मैं कोई भी कैरेक्टर्स ऐड कर देता हूँ। For example at the rate at the rate two times कर लेता हूँ एंड यहाँ पे मैं सेव कर लेता हूँ। अब हम आते हैं वापस नोट्स में एंड यहाँ पे जैसे मैं दो बार एट द रेट करूंगा एंड स्पेस करूंगा तो वो ईमेल आईडी जो मैंने टेक्स्ट रिप्लेसमेंट में डाली वो यहाँ पे ऐड हो जाएगी। तो कहने का मतलब अगर आपको किसी को ईमेल आईडी फ्रीक्वेंटली भेजनी है या फिर अगर आपको आपकी पोस्टल एड्रेस किसी को भेजनी होती है तो एवरी टाइम वो पूरा एड्रेस टाइप नहीं करना है, तो आप इस तरीके से टेक्स्ट रिप्लेसमेंट करके कर सकते हो। नेक्स्ट आते हैं वन हैंडेड कीबोर्ड में। यहाँ पे आप इसको ऑफ भी कर सकते हो, लेफ्ट कर सकते हो, राइट कर सकते हो। अब इसका मतलब क्या है, तो सबसे पहले मैं आपको कीबोर्ड में लेके जाता हूँ। यहाँ पे मेरे को करना यह है कि यहाँ पे जो ग्लोब दिख रहा है इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ से भी मैं सेम ऑप्शन क्रिएट कर सकता हूँ जो मैं सेटिंग्स में मेरे को मिलता है। तो यहाँ पे मेरे को राइट पे जैसे क्लिक करूंगा तो मेरा कीबोर्ड राइट साइड शिफ्ट हो चुका है। अब इससे होगा एक, अगर मेरे को राइट हैंडेडली यूज करना है मेरा फोन तो मैं इस तरीके से टाइप कर सकता हूँ एंड अगर मेरे को लेफ्ट हैंडेडली यूज करना है तो लॉन्ग प्रेस करके मेरे को इसको लेफ्ट साइड वाले आइकन पे क्लिक करना होगा। नेक्स्ट हम चलते हैं ऑटो करेक्शन में। अब ऑटो करेक्शन का मतलब क्या है, तो ये भी विद एग्जाम्पल मैं आपको दिखा देता हूँ। इसको सबसे पहले ऑफ कर लेते हैं। अब हम आएंगे नोट्स में। यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल मैं कोई भी वर्ड लिख रहा हूँ टेक। अब टेक मैंने यहाँ पे स्पेलिंग सही लिखा है, लेकिन अगर मैंने कुछ और मिस्टेक कर दी, सपोज मैंने टेक करने के बाद एल कर दिया एंड स्पेस किया, तो कोई भी यहाँ पे करेक्शन नहीं होगा। ऑफकोर्स यहाँ पे एक रेड लाइन मेरे को दिख रही है जिसका मतलब ये कि ये स्पेलिंग गलत है, लेकिन ये जो स्पेलिंग है वो करेक्ट नहीं हो रही है। तो वो करने के लिए मेरे को आना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आके मेरे को ऑटो करेक्शन यहाँ पे ऑन कर देना है। अब जैसे मैं नोट्स में आऊंगा, यहाँ पे मैं एक और मिस्टेक कर लेता हूँ। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हेलो के जगह पे मैं हेली लिख लेता हूँ। एंड जैसे मैं यहाँ पे स्पेस करूँगा तो ऑटो करेक्ट हो जाएगा। तो अगर आपको चाहिए कि स्पेलिंग मिस्टेक्स ऑटोमेटिकली करेक्ट हो जानी चाहिए तो ये वाला ऑप्शन आप ऑन रख सकते हो। अब ऑफ रखने का भी एक पर्पस हो सकता है इसमें। तो फॉर एग्जाम्पल अगर आप इंग्लिश में टाइप कर रहे हो अपनी कोई भी लैंग्वेज, फॉर एग्जाम्पल अगर आपको हिंदी लिखना है या फिर गुजराती लिखना है, लेकिन आपको कैरेक्टर्स यूज करने इंग्लिश में, तो इन दैट केस आपको ये वाला ऑप्शन ऑफ करके रखना होगा, सो दैट हिंदी में अगर आप कुछ भी लिखने जा रहे हो तो वहां पे वो ऑटोमेटिकली करेक्ट नहीं होगा। अब नेक्स्ट हम आते हैं एनेबल कैप्स लॉक में। तो ये वाला ऑप्शन हमको क्यों दिया है, इसका बेनिफिट क्या है? तो सबसे पहले अगर हम इसको ऑफ करते हैं एंड नोट्स में आते हैं, तो फॉर एग्जाम्पल अगर मेरे को कोई भी वर्ड यहाँ पे कैप्स में टाइप करना है तो मेरे को हर बार क्या करना पड़ेगा कि शिफ्ट पे क्लिक करना होगा एंड जो भी वर्ड मेरे को कैप्स में टाइप करना है वो मेरे को टाइप करना होगा। लेकिन अगर मेरे को पूरा वर्ड ही कैप्स में टाइप करना है तो मेरे को यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है, दैट is shift को मेरे को डबल क्लिक करना होगा। अब डबल क्लिक यहाँ पे मेरा काम नहीं करेगा, ये जो शिफ्ट यहाँ पे आप सिंगल क्लिक ही कर सकते हो। तो डबल क्लिक करने के लिए आपको आना है यहाँ पे एनेबल कैप्स लॉक ऑन करना है एंड उसके बाद जैसे आप इसको डबल टैप करोगे, अब आप देख सकते हो ये जो कीबोर्ड है उसमें कैप्स लॉक एक्टिवेट हो चुका है एंड अब जो भी लेटर्स मैं यहाँ पे टाइप करूंगा वो कैप्स लॉक में टाइप होंगे। तो अब चलते हैं वापस हम सेटिंग्स में, यहाँ पे हम नेक्स्ट ऑप्शन में चलते हैं, दैट इज स्मार्ट पंक्चुएशन। अब स्मार्ट पंक्चुएशन अगर आपने ऑन रखा होगा एंड यहाँ पे हम नोट्स में आते हैं एंड फॉर एग्जाम्पल मैंने हाइफन अगर दो बार टाइप कर दिया तो ऑटोमेटिकली होगा ये कि दो बार हाइफन टाइप करने से वो एम डैश में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड दूसरा जो पर्पज है स्मार्ट पंक्चुएशन का वो ये है कि यहाँ पे वन टू थ्री पे क्लिक करने के बाद फॉर एग्जाम्पल यहाँ मैं कोट्स करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपको कर्ली कोट्स दिख रहे हैं, लेकिन अगर आपको स्ट्रेट कोट्स चाहिए तो उसके लिए फिर आपको स्मार्ट पंक्चुएशन ऑफ करना होगा। एंड जैसे आप इसको ऑफ करोगे अब आपको स्ट्रेट कोट्स देखने को मिलेंगे। तो आपका जैसे भी यूज है उस हिसाब से ये ऑप्शन आप ऑन या ऑफ कर सकते हो, लेकिन इन माई केस में इसको ऑन रखने वाला हूँ। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं ऑटो कैपिटलाइजेशन। अब फिलहाल आप देख सकते हो ये ऑन है, लेकिन जैसे मैं इसको ऑफ करूंगा एंड फिर जब नोट्स में आऊंगा, अब होगा एक एवरी टाइम कोई भी वर्ड में टाइप करने जाऊंगा तो जो फर्स्ट लेटर है वो कैपिटल ऑटोमेटिकली नहीं होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो जितनी बार भी एक नया सेंटेंस मैं क्रिएट करता हूँ वो कैपिटल लेटर में नहीं होगा, लेकिन द मोमेंट मैं यहाँ पे सेटिंग्स में आके ऑटो कैपिटलाइजेशन को ऑन करता हूँ उसके बाद जो भी नया सेंटेंस होगा वो सब स्टार्ट होगा कैप्स लॉक से। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो फर्स्ट लेटर है यहाँ पे मेरे को कैप्स लॉक दिख रहा है। तो ये तो हो गया ऑटो कैपिटलाइजेशन। अब चलते हैं प्रेडिक्टिव पे। अब प्रेडिक्टिव का ऑप्शन अगर आपका ऑन है तो उससे होगा कि आपका जो कीबोर्ड है वो लर्न करेगा जो भी वर्ड्स आप एवरी टाइम टाइप करते हो। तो इसमें आपको बेनिफिट यही है कि फॉर एग्जांपल अगर कोई भी वर्ड मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ, जैसे मैंने एच ई एल लिखा है तो मेरे को यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है हेलो का, क्योंकि मेरा iPhone ऑलरेडी समझ चुका है कि मैं हेलो काफी बार यूज करता हूँ। अब कीबोर्ड में नेक्स्ट ऑप्शन पे चलते हैं, दैट इज कैरेक्टर प्रीव्यू। अब कैरेक्टर प्रीव्यू करता क्या है, तो अगेन हम आते हैं हमारे नोट्स में एंड यहाँ पे जैसे मैं कोई भी लेटर टाइप करता हूँ, फॉर एग्जांपल एच, तो आप देख सकते हो जैसे मैंने एच टाइप किया तो जो एच है वो पॉप आउट हो चुका है, या फिर मैंने आई लिखा है तो आई मेरा पॉप हो रहा है। तो एवरी टाइम जो भी लेटर मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ वो पॉप होके मेरे को दिखा रहा है, सो that मेरे को पता चले कि मैं क्या टाइप कर रहा हूँ। लेकिन अगर मैं इस पर्टिकुलर ऑप्शन को ऑफ करूंगा एंड उसके बाद यहाँ पे मैं कुछ भी टाइप करूंगा, वो टाइप तो जरूर होगा लेकिन वो पॉप आउट होके मेरे को दिखाएगा नहीं। तो इसलिए बेटर यही है कि आपको ये वाला ऑप्शन हमेशा ऑन रखना चाहिए। एंड नेक्स्ट बात कर ले डॉट शॉर्टकट। अब डॉट शॉर्टकट करेगा ये कि फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैंने कोई भी वर्ड लिखा है एंड उसके बाद मेरे को स्पेस पे डबल क्लिक करना है। अब डबल क्लिक करने पे ये होता है कि एक तो यहाँ पे आपको फुल स्टॉप लग गया, उसके बाद आपको स्पेस एक मिल गया एंड थर्ड ऑप्शन जो है, जो फर्स्ट लेटर है वो ऑटोमेटिकली कैप्स में चला जाएगा। तो डबल स्पेस करने से तीन फंक्शंस एक साथ यहाँ पे प्लेस हो जाते हैं। नेक्स्ट जो ऑप्शन यहाँ पे आपको दिख रहा है दैट इज एनेबल डिक्टेशन। अब अगर ये वाला ऑप्शन आपका ऑन है, उसके बाद अगर हम नोट्स में आते हैं तो यहाँ पे आपको एक Mic दिख रहा है। अब सपोज आपको किसी को मैसेज टाइप करके नहीं बल्कि आपको डिक्टेट करना है, तो उसके लिए आपको इस Mic पे क्लिक करना होगा एंड उसके बाद जो भी आप बोलोगे ऑटोमेटिकली यहाँ पे टाइप होता जाएगा। ऑफकोर्स फिलहाल मैं हिंदी में बोल रहा हूँ इसलिए इसको मुश्किल हो रही है, लेकिन अगर आप इंग्लिश में बोलते जाओगे तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे टाइप करता जाएगा। दैट इज नेक्स्ट टाइम अगर आपको कोई भी मैसेज भेजना है किसी को तो आपको सिर्फ इस Mic पे क्लिक करके डिक्टेट करना है पूरा मैसेज। एंड ये करने के लिए आपको करना इतना ही है कि एनेबल डिक्टेशन आपको ऑन रखना है। अब डिक्टेशन लैंग्वेजेस में मैंने इंग्लिश एंड हिंदी दोनों सिलेक्ट करके रखा है, लेकिन most of the time Hindi सही से वो नहीं समझता है, लेकिन इंग्लिश हंड्रेड परसेंट वो समझ लेता है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है चेक स्पेलिंग का, जिसको आपको ऑन रखना चाहिए। अब ऑन रखने से होगा ये कि अगर आपने कोई भी स्पेलिंग मिस्टेक की होगी तो ऐसे अंडरलाइन हो जाएगी। दैट इज यहाँ पे आपको दिख रहा है रेड कलर का अंडरलाइन, जिसका मतलब ये है कि यहाँ पे कुछ मिस्टेक है एंड आपको अगर इस पर्टिकुलर मिस्टेक को करेक्ट करना है तो उसके लिए आपको सिर्फ इतना ही करना है कि यहाँ पे टैप करना है एंड फिर आप सिलेक्ट कर सकते हो जो भी मिस्टेक की उसको आप रेक्टिफाई कर सकते हो यहाँ से आके। अब ये रेक्टिफाई करने के दो ऑप्शन है। सेकंड जो ऑप्शन है, जैसे आप बैक स्पेस करोगे यहाँ पे आपको करेक्टेड वर्ड का ऑप्शन मिल जाएगा। अब नेक्स्ट आपको जो ऑप्शन मिलता है सेटिंग में बहुत ही काम का है and that is slide to type. अगर आप इसको ऑफ रखोगे तो एक इंपॉर्टेंट यूज इसका कम हो जाएगा, तो इसको आपको हमेशा ऑन ही रखना है। एंड ऑन रखने के बाद मैं आपको यूज दिखा देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं नोट्स में आ गया एंड उसके बाद सपोज मेरे को हेलो लिखना है तो मेरे को सिर्फ इतना ही करना होगा कि मेरे को यहाँ पे इसको स्लाइड करना होगा। जैसे मैं यहाँ पे स्लाइड करूंगा तो ये वर्ड टाइप हो जाएगा एंड उसके बाद मेरे को जो भी वर्ड्स यहाँ पे टाइप करने हैं वो मैं स्लाइड करके कर सकता हूँ इस तरीके से। तो अगर आपको टाइप नहीं करना है, आपको डिक्टेट भी नहीं करना है, तो आपको एक तीसरा ऑप्शन यहाँ पे मिलता है दैट इज स्लाइड. अब नेक्स्ट आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है delete slide to type by word. अब ये पर्टिकुलर ऑप्शन का मतलब क्या है, तो सपोज फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने स्लाइड किया है, मैं अगेन रिमाइंड कर रहा हूँ आपको, स्लाइड करके मैंने टाइप किया, ना कि एक एक लेटर टाइप करके। तो इन दैट केस अगर स्लाइड करके मैंने हेलो लिखा है एंड जैसे मैं बैक स्पेस करूंगा तो पूरा का पूरा वर्ड यहाँ पे डिलीट हो जा रहा है। लेकिन अगर मैं इसको ऑफ करूंगा तो एक एक लेटर करके डिलीट होता जाएगा, पूरा का पूरा वर्ड एक साथ डिलीट नहीं होगा। नेक्स्ट आपको जो ऑप्शन मिलता है दैट इज इमोजी. तो मेमोजी स्टिकर्स अगर आप यूज करना चाहते हो तो इस वाले ऑप्शन को आपको हमेशा ऑन रखना चाहिए। तो ये तो हो गए वो keyboard settings जो आपको पता होने चाहिए। अब हम चलते हैं नोट्स में एंड हम देखेंगे हमारे कीबोर्ड में क्या क्या चीज़ आप कर सकते हो। ऑफकोर्स आप यहाँ पे टाइप तो कर ही सकते हो, लेकिन कुछ और चीज़ें जो आप कर सकते हो जो हो सकता है आपको नहीं पता होगा। तो नंबर वन एक बेसिक यूज में आपको दिखा देता हूँ। वन टू थ्री पे जैसे क्लिक करोगे ऑफकोर्स यहाँ पे आपको नंबर्स मिल जाते हैं, कुछ सिंबल्स भी मिल जाते हैं, लेकिन अगर आपको कुछ एडिशनल सिंबल्स चाहिए तो यहाँ पे आपको hashtag plus is equal to का जो ऑप्शन मिल रहा है, इस आइकन पे क्लिक करोगे तो आपको और भी ज़्यादा ऑप्शन मिलेंगे, और भी ज़्यादा सिंबल्स आप यहाँ पे ऐड कर सकोगे। एंड अगर आपको कोई ऐसा सिंबल चाहिए, फॉर एग्जाम्पल डिग्री साइन, जो आपको यहाँ पे नहीं दिख रहा है, तो इन दैट केस आपको वन टू थ्री करना है एंड जीरो का आइकन यहाँ पे जो दिख रहा है इसके ऊपर लॉन्ग प्रेस करना है। जैसे आप लॉन्ग प्रेस करोगे यहाँ पे आपको डिग्री का ऑप्शन मिल जाएगा। तो कहने का मतलब अगर आपको किसी को टेम्परेचर भेजना है तो वहां पे आप डिग्री की साइन ऐड कर सकते हो। तो बहुत सारे ऐसे सिंबल्स जो यहाँ पे हिडन है एंड उनको एक्टिवेट करने के लिए आपको उनको लॉन्ग प्रेस करना होगा। अब बात कर लेते हैं कर्सर के बारे में। तो यहाँ पे अगर आपको कर्सर यूज करना है तो सबसे पहले आपको करना है कीबोर्ड आपको एक्टिवेट करना होगा एंड उसके बाद स्पेस पे आपको लॉन्ग प्रेस करना है। जैसे आप लॉन्ग प्रेस करोगे अब आप इसको यूज कर सकते हो as a cursor. That is जहां पे भी आप मूव करना चाहते हो, जहां पे आप इस कर्सर को प्लेस करना चाहते हो, वहां पे आके आप इसको छोड़ सकते हो। तब आप देख सकते हो जो भी करेक्शन आपको करना है वो आप यहां से आके कर सकते हो। अब व्हाट इफ मेरे को कोई भी वर्ड यहाँ पे सिलेक्ट करना है, तो वर्ड सिलेक्ट करने के लिए मेरे को यहाँ पे डबल टैप करना होगा। तो जैसे मैं यहाँ पे डबल टैप करूंगा ये वाला वर्ड सिलेक्ट हो चुका है। लेकिन व्हाट इफ मेरे को पूरा का पूरा सेंटेंस या फिर पूरा का पूरा पैराग्राफ सिलेक्ट करना है, तो इन दैट केस मेरे को थ्री टाइम्स क्लिक करना होगा। तो थ्री टाइम्स जैसे मैं यहाँ पे टैप करूंगा तो पूरा पैराग्राफ यहाँ पे सिलेक्ट हो चुका है। अब जैसे मैं सिलेक्ट करता हूँ यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ ऑप्शंस मेरे को दिख रहे हैं। आप कट कर सकते हो, कॉपी कर सकते हो, कहीं और जाके पेस्ट कर सकते हो। And next and most powerful option जो आपको यहाँ पे मिलता है that is B I U. इस पे आप जैसे क्लिक करोगे नंबर वन आप ऑफकोर्स स्पीक करवा सकते हो, दैट इज जो भी आपने टाइप किया वो आपका iPhone आपको डिक्टेट करके बोलेगा। नेक्स्ट आप इसको बोल्ड कर सकते हो, उसके बाद इस पर्टिकुलर सेंटेंस को आप इटैलिक कर सकते हो, अंडरलाइन कर सकते हो। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज जो मेरे को बहुत ही पसंद है इस पर्टिकुलर ऑप्शन में, that is strike through. That is अगर मेरे को पूरा पूरे सेंटेंस को स्ट्राइक थ्रू करना है तो वो ऑप्शन मेरे को यहाँ पे मिल जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे आपको एक ग्लोब का आइकन दिख रहा है, इस पे आप सिंगल क्लिक भी कर सकते हो एंड लॉन्ग प्रेस भी कर सकते हो। जैसे ही लॉन्ग प्रेस करोगे यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा कौन सा कीबोर्ड आपको सिलेक्ट करना है। आपको इमोजी चाहिए या फिर आपको हिंदी कीबोर्ड चाहिए, आपको इंग्लिश कीबोर्ड चाहिए, तो वो सब सिलेक्शन आप यहाँ से आके कर सकते हो। एंड कैप्स लॉक का ऑप्शन मैं आपको ऑलरेडी दिखा चुका हूँ, दैट इज इस पे डबल क्लिक करने के बाद मैं सारे लेटर्स को कैप्स लॉक में टाइप कर सकता हूँ। अब यहाँ पे आपको एक शॉर्टकट दिखा देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मेरे को एच कैपिटल में लिखना है तो ऑफकोर्स मैं शिफ्ट पे क्लिक करके एच तो कर ही सकता हूँ, लेकिन अगर मेरे को यहाँ पे टाइम सेव करना है तो मेरे को इतना ही करना है कि इस शिफ्ट पे क्लिक करके इस फिंगर को यहाँ से हटाए बिना मेरे को सीधा इधर ड्रैग करना है एच पे। एंड जैसे मैं एच पे सिलेक्ट करूंगा तो एक कैपिटल लेटर में टाइप हो चुका है। एंड सेम मैं कर सकता हूँ नंबर्स के लिए। अगर मेरे को कोई भी नंबर यहाँ पे ऐड करना है तो मेरे को वन टू थ्री करना होता है एंड वो नंबर यहाँ पे टाइप करना होता है। लेकिन अगर मेरे को एक ही नंबर यहाँ पे ऐड करना है तो मेरे को सिर्फ इतना ही करना है कि वन टू थ्री पे क्लिक करके मेरे को सीधा ड्रैग करना है उस पर्टिकुलर नंबर पे एंड उसके बाद छोड़ देना है। तो वंस अगेन मैं आपको दिखा देता हूँ। फिलहाल आप देख सकते हो कैरेक्टर्स है, वन टू थ्री पे मैंने क्लिक किया, ड्रैग किया एंड वो नंबर यहाँ से आके मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ। तो ये ट्रिक यूज करने से काफी टाइम आपका बच सकता है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं इमोजीज के बारे में। जैसे आप इमोजी पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको सारे इमोजीज देखने को मिल जाएंगे। अब अगर आपको ये सब ड्रैग करके नहीं ढूंढना है तो दूसरा ऑप्शन ये भी है कि यहाँ पे नीचे जो आइकन्स है इनके ऊपर आप स्लाइड कर सकते हो एंड अगर वो भी नहीं करना तो यहाँ से आप सर्च भी कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मेरे को यहाँ पे एल ओ एल लिखना है तो एल ओ एल जैसे आप टाइप करोगे तो आप देख सकोगे कौन से इमोजीज है जो एल ओ एल को सिग्निफाई करते हैं। तो ये तो हो गए तीन तरीके इमोजीज को ऐड करने के, लेकिन मैं आपको एक चौथा तरीका भी दिखा देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं आता हूँ नॉर्मल इंग्लिश कीबोर्ड पे आ जाता हूँ एंड यहाँ पे मैं कोई भी वर्ड टाइप कर सकता हूँ। फॉर एग्जाम्पल कार, तो कार करने पे आप देख सकते हो कार के इमोजीज यहाँ पे आ चुके हैं। उसके बाद मैं टाइप करता हूँ स्माइल, तो स्माइल लिखने पे मेरे को स्माइल का इमोजी यहाँ पे मिल चुका है। एंड अगर मैं आर ओ एफ एल यहाँ पे लिखता हूँ तो मेरे को आर ओ एफ एल के जो भी इमोजीज है वो यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो इस तरीके से आप इमोजीज ऐड कर सकते हो। That is जो भी वर्ड आपको पता है कि ये वर्ड का कोई इमोजी होगा तो वो वर्ड टाइप करके यहाँ पे इमोजी आप सिलेक्ट कर सकते हो। अब नेक्स्ट लोगों को दिक्कत ये आती है कि हर इमोजी का तो मतलब उनको पता नहीं होता है। तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे कोई इमोजी मैं ऐड कर देता हूँ, फॉर एग्जाम्पल ये वाला। अब मेरे को अगर ये वाले इमोजी का मतलब जानना है तो मेरे को करना इतना ही है कि इस पर्टिकुलर इमोजी को सबसे पहले सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद मेरे को यहाँ पे एरो पे क्लिक करना है एंड मेरे को क्लिक करना है स्पीक पे।
Face with tears of joy.
तो इस तरीके से आपका iPhone आपको उस पर्टिकुलर इमोजी का मतलब बोल के बताएगा। अब अगेन ये स्पीक का ऑप्शन अगर आपको नहीं दिख रहा है तो मेरा पुराना वाला वीडियो देख सकते हो, क्योंकि बाकी सब लोगों को मैं बोर नहीं करना चाहता हूँ सेम चीज़ें रिपीट करके। अब से फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आपने कुछ भी टाइप किया है एंड आपको इसको अंडू करना है, तो अंडू करने के दो तरीके। तरीका नंबर वन, आपको आपके फ़ोन को शेक करना है। जैसे यहाँ पे मैं शेक करूंगा, यहाँ पे मेरे को अंडू एंड रीडू दोनों का ऑप्शन आ चुका है। मैं यहाँ पे अंडू क्लिक कर रहा हूँ। अभी अंडू एंड रीडू करने का जो सेकंड प्रोसेस है उसके लिए आपको करना इतना ही है कि थ्री फिंगर से आपको स्वाइप करना है। तो अगर आप थ्री फिंगर से लेफ्ट साइड स्वाइप करोगे तो ये अंडू हो जाएगा एंड राइट साइड अगर स्वाइप करोगे तो ये रीडू हो जाएगा। तो ये सब टिप्स एंड ट्रिक्स अगर आप यूज करोगे तो iPhone Keyboard में आप मास्टर हो जाओगे। तो इस वीडियो में अगर आपको कुछ नया सीखने को मिला है तो आपको सिर्फ इतना ही करना है कि वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल पर पहली बार आया सब्सक्राइब कर सकते हो। पास में आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उस पर भी क्लिक जरूर करें। देखते रहो ologyntech in hindi और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।